हाय दोस्तों, how are you. Tony garden में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको चावल की बोरी से Grow bag बनाना सिखाऊंगा घर पे। मैंने बताया था ना कि हर चीज़ आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए, ये चावल का बोरी है। ये देखिए, ये देखिए, ये चावल का बोरी है दोस्तों। तो इसी से मैं आपको Grow bag बनाना सिखाऊंगा। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए चावल का बोरी। तो इसी से मैं आपको Grow bag बनाना सिखाऊंगा। तो चलिए मेरे वीडियो में बने रहिए। ये देखिए, ये देखिए चावल का बोरी। इसी से मैं आपको Grow bag बनाना सिखाऊंगा। आप घर पे ही Grow bag बना सकते हैं, आपको मार्केट जाने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप घर पे ही Grow bag बना के अपने किचन गार्डन या टेरेस गार्डन में पौधे को ग्रो कर सकते हैं। इसमें सब्जी लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, Tony Garden को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हर दिन मैं आपको एक नया वीडियो दूं और हर चीज़ आपको घर में बनाना सिखाऊं। तो सबसे पहले आपको सूता लेना है। ये सूता पॉलिस्टर का सूता है जो आप सिलाई कीजिएगा। उसके बाद कैंची लेना है एक आपको, कैंची यानी सीजर। कैंची लेने के बाद एक सुई लेना है आपको, सुई भी काम में आएगा आपका। सुई, सूता, कैंची, तीन चीज़ लगेगा आपको। ये देखिए, ये मैंने चावल का बोरा ले लिया है। इसको फोल्ड कर लीजिए आप दोनों तरफ से। मैं दो Grow bag बनाऊंगा। अगर आप एक ही बनाइएगा तो एक ही कटिंग कीजिए। तो मैं दो Grow bag बनाऊंगा बड़ा साइज का, जिसमें मैं सब्जी उगाना सिखाऊंगा आपको। तो ये Grow bag आपका लगभग पंद्रह से अठारह इंच का बनाऊंगा मैं, पंद्रह बाई अठारह का। तो इसको बीच से आपको काट लेना है दोनों को बराबर, ताकि दोनों Grow bag एक ही तरह का बने। तो इस तरह से आपको कैंची से काट लेना है। देखिए मैं किस तरह से काट रहा हूँ दोस्तों। ये Tony Garden है, मैं हर चीज़ आपको घर पे बनाना सिखाता हूँ। आप घर पे बनाइए, कोई चीज़ आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा दोस्तों। आप एक चाकू ले लीजिए, चाकू को अच्छे से बीच में बैठा लीजिए और दोनों साइड से मैंने काट लिया था। अब बीच वाला हिस्सा भी काट लीजिए अच्छे से, ताकि बराबर कट जाए। ये देखिए दोनों हिस्सा में पार्ट पार्ट कर लिया अलग अलग। ये दो Grow bag का बन गया है। ये दो Grow bag मैं बनाऊंगा। ये पंद्रह बाई अठारह का बन जाएगा आपका। तो इसके सिरे को आपको अच्छे से गोल करके राउंड करके सिलाई कर लेना है। मेरा पास दोस्तों सिलाई मशीन नहीं है, इसीलिए मैं हाथ से ही सिलाई करूँगा। तो ये सुई धागा ले लीजिए दोस्तों, इसी से आपको सिलाई करना है। देखिए मैं किस तरह से कर रहा हूँ। इसको मोड़ लीजिए अच्छा से, पतला से स्टेप से। ज़्यादा नहीं लेना है दोस्तों, ज़्यादा लीजिएगा तो आपका Grow bag छोटा हो जाएगा। तो मैं जिस तरह से ले रहा हूँ, जिस तरह से टाँका मार रहा हूँ, सिलाई कर रहा हूँ, उसी तरह से आपको सिलाई कर लेना है।
मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं हर दिन आपको एक फ्री का वीडियो दे सकूँ, जो कि आपको कोई चीज़ खरीदना नहीं पड़े। ये Grow bag आपको बाज़ार में कम से कम डेढ़ से दो सौ रुपया दाम हो जाएगा दोस्तों। इसीलिए मैं हर चीज़ आपको फ्री में घर में बनाना सिखाऊंगा। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, तभी तो आपको नोटिफिकेशन आएगा। तो इसी तरह से आपको राउंड राउंड पूरा कवर कर लेना है सिलाई को। देखिए मैं किस तरह से सिलाई मार रहा हूँ। चारों तरफ से उसके मुंह को मोड़ लेना है। ये देखिए मेरा चारों तरफ से मैंने मोड़ लिया है। ये देखिए ये कंप्लीट हो चुका है चारों तरफ से राउंड। अब इसको बीच में आप टाँका मार लीजिए ताकि ये गांठ खुले ना, सूता आपका खुले ना। काट लीजिए आप सूते को, सूता को अच्छे से काट लेना है। ये देखिए मैंने राउंड सिलाई मार लिया है दोस्तों। मेरा पास मशीन नहीं था दोस्तों, तो हाथ से मारा हूँ मैं, आप मशीन से भी कर सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों, ये Grow bag कंप्लीट हो चुका आपका। ये बड़ा Grow bag बन चुका है दोस्तों। इसमें आप खीरा उगाइए, नेनुआ उगाइए, तोरई उगाइए, लुबिया उगाइए, कुछ भी सब्जी इसमें आप ग्रो कर सकते हैं, मूली भी उगा सकते हैं। तो ये आप टेरेस गार्डन में, किचन गार्डन में, अपना गार्डन में कहीं भी उगा सकते हैं। तो ये मेरा Grow bag एक कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरा मैं बना रहा हूँ। देखिए दूसरा सिरे को भी आपको अच्छे से सिलाई कर लेना है, क्योंकि ये दोनों तरफ से कटा हुआ है। तो मैं निचला हिस्सा को अच्छे से मोड़ लूँगा। ये देखिए मैं किस तरह से मोड़ लिया, ये देखिए, ये देखिए दूसरा हिस्सा को मैंने, जो दूसरा कटिंग था मेरा, जो कटिंग बचा हुआ था, मैं उसी को Grow bag बनाया। देखिए किस तरह से मैंने मोड़ लिया नीचे का हिस्सा को। इसी तरीके से आपको मोड़ लेना है दोस्तों। ये Tony Garden है, मैं जो बताऊंगा, जो सिखाऊंगा, कोई नहीं सिखाएगा आपको। तो इस तरह से कोने को आपको फोल्ड कर लेना है ताकि आपका Grow bag बहुत खूबसूरत बने, गोल बने, राउंड बने। ये देखिए इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है अच्छे से, जिस तरीके से मैं फोल्ड कर रहा हूँ, और बीचों बीच लाना है इसको फोल्ड करके। देखिए मैं किस तरीके से फोल्ड कर रहा हूँ, आपको फॉलो करना है। ये देखिए, ये, ये देखिए मैंने बीच में लेके आ गया, इसको कोना निकल गया। अब इसको सुई से आपको सिलाई कर लेना है या टाँका मार लीजिए। मैं तो सिलाई कर लूँगा ज़्यादा अच्छा से, मजबूत से, ताकि ये अच्छा दिन तक ग्रो हो जाए, ये बहुत दिन तक चलता रहे। तो ये देखिए मेरा एक तरफ का कोना कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए मैंने टाँका जिस तरह से मार रहा हूँ उस तरह से मार लेना आपको। अब सूते को कैंची से काट लीजिए।
ये देखिए मैंने काट लिया, ये देखिए कोना कंप्लीट हो चुका है। अब आपको दूसरा सिरा लेना है, दूसरा सिरा भी उसी तरह आपको फोल्ड करना है जिस तरह मैंने फोल्ड किया है। ये देखिए किस तरह सिखा रहा हूँ, देख लीजिए, फॉलो कीजिए दोस्तों। ये देखिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ताकि मैं इसी तरह का वीडियो आपको दे सकूँ। आपको कोई चीज़ खरीदना नहीं पड़ेगा। तो इसको भी उसी तरीके से बीच में टाँका मार लेना है। ये देखिए जिस तरीके से मैं मार रहा हूँ इसी तरीके से आपको सिलाई मार लेना है ताकि खुले ना अच्छे से। अब इसको काट लीजिए, सूते को, धागे को काट लेना है। ये देखिए मैं काट लिया। अब देखिए ये Grow bag का रंग कैसा हुआ है, इसका लुक कैसा चेंज हो गया। ये देखिए, ये देखिए गोल हो चुका है ये आपका। ये Grow bag पंद्रह बाय अठारह का बन चुका है दोस्तों। इसमें मूली उगाइए, तुरई उगाइए, जो भी उगा सकते हैं, कोई भी सब्जी आप उगा सकते हैं। और इसको भी अच्छे से आपको मुंह को सिलाई मार लेना है जिस तरीके से मैं मार रहा हूँ। पूरा राउंड मारना है दोस्तों। देखिए ये देखिए पूरा राउंड को मारना है आपको इसी तरीके से जिस तरीके से मैं मार रहा हूँ। सिलाई को हाथ बचाते हुए मारिएगा दोस्तों, क्योंकि मेरे पास मशीन नहीं है तो मैं सिलाई मशीन से नहीं किया, हाथ से ही कर रहा हूँ। आप अपना अगर सिलाई मशीन हो तो आप सिलाई मशीन से कीजिएगा और हाथ बचाते हुए कीजिएगा, क्योंकि ये सुई है दोस्तों। ये देखिए मैंने राउंड मार लिया चारों तरफ अच्छे से, हाथ से ही मार लिया मैंने राउंड अच्छे से। आपको छोटा-छोटा सिलाई मार लेना है ताकि खुले ना। ये Grow bag मैं बनाना सिखा रहा हूँ दोस्तों चावल के बोरा से। आप कोई सा भी बोरा ले सकते हैं, चावल, दाल, सीमेंट, किसी का भी बोरा से आप Grow bag बना सकते हैं। तो ये देखिए एक सिरा से दूसरे सिरा तक पहुंच चुका मेरा सिलाई। अब इसको यहाँ से टाँका मार लेना है आपको, सिलाई मार के इसको मिला देना है अच्छे से, दोनों सिरे को अच्छे से मिला देना है जिस तरीके से मैं मिला रहा हूँ दोस्तों इसी तरीके से आपको सिरे को मिला देना है जिस तरह के मिला दिया। देख लीजिए, ये देखिए ये सिरा दोनों मिल चुका है। अब इसको आपको अंदर के तरफ अच्छे से सिलाई कर लेना है और टाँका मार लेना है और गांठ लगा देना है। ये देखिए मैं किस तरीके से गांठ लगा दिया ताकि खुले ना सूता। अब इसको काट लीजिए आप अच्छे से, आपको अच्छे से काटना है दोस्तों ताकि सूता बाहर ना रहे, खुले ना। ये देखिए मेरा Grow bag कैसा लुक आया है। जो पहले बनाया था उससे भी अच्छा, ये दोनों साइड कटा हुआ था इसलिए इसका दोनों साइड अच्छा बना है। ये देखिए गोल एकदम राउंड, ये देखिए क्या ज़बरदस्त Grow bag बन चुका है दोस्तों। यही मार्केट में लेने जाइएगा डेढ़ से दो सौ रुपया दाम ले लेगा आपका। तो यही घर में मैं बनाना सिखाया आपको। आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इसी तरह का हर चीज़ बनाना सिखाऊं आपको। ये Grow bag मैंने बनाना सिखाया। अगले बार मैंने आपको टूटे हुए बांस की टोकरी से बास्केट बनाना सिखाया था, उसमें मैं धनिया पत्ता उगाऊंगा।
तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं इसी तरीके का हर दिन वीडियो आपको दे सकूं। ये देखिए मेरा दोनों Grow bag कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, एक ये रहा और एक ये रहा। देखिए ये दोनों Grow bag आपका कंप्लीट हो चुका है, वो भी फ्री में। ये, ये मार्केट से लेने जाइएगा दोस्तों, दो से चार सौ रुपया आपको लग जाएगा। तो आपको क्या ज़रूरी है, आप घर पे बनाइए जिस तरीके से मैंने सिखाया। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए दोस्तों, मेरा ये Tony Garden है, मेरे सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं नोटिफिकेशन।